नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम। मैं nidhi shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने मेष राशि वालों का मई माह का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले जान लेते हैं इस माह में आने वाले व्रत और त्योहारों के बारे में। 4 मई को विरुथनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। 10 मई को भगवान परशुराम जयंती मनाई जाएगी। 10 मई को ही आखा तीज का पर्व भी बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाएगा। इसे अबूझ मुहूर्त के रूप में जानते हैं, यानी इस दिन शुभ कार्यों को करने में मुहूर्त की आवश्यकता नहीं होती। 12 मई को मदर्स डे आ रहा है। 19 मई को मोहिनी एकादशी का पर्व मनाया जाएगा। 21 मई को नरसिंह जयंती मनाई जाएगी और 23 मई को बुद्ध पूर्णिमा का पर्व बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा। तो ये है कुछ विशेष व्रत और त्यौहार जो कि इस माह को बना रहे हैं विशेष। अब ग्रहों की स्थिति के हिसाब से ये माह किस प्रकार से विशेष रहेगा उसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले ग्रहों के राजा सूर्य की बात करते हैं, जो कि वर्तमान में अपनी उच्च की राशि मेष में विराजमान है और 14 मई को वे अपनी सम राशि वृषभ में प्रवेश कर जाएंगे। बुध ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी नीच की राशि मीन में विराजमान है और 10 मई को मित्र राशि मेष में और 31 मई को अपनी सम राशि वृषभ में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल ग्रह की बात करें तो वे इस पूरे माह अपनी अतिमित्र राशि मीन में विराजमान रहेंगे। गुरु अपनी अतिमित्र राशि मेष में विराजमान है और 1 मई को गुरु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। ये बहुत बड़ा राशि परिवर्तन माना जाता है क्योंकि लगभग एक साल तक गुरु एक ही राशि में विराजमान रहते हैं और वर्ष 2024 में बड़े ग्रहों में से एक केवल गुरु ही हैं जो कि राशि परिवर्तन कर रहे हैं। वो वर्तमान में अपनी अतिमित्र राशि मेष में विराजमान है और 1 मई को अपनी सम राशि वृषभ में प्रवेश कर जाएंगे। शुक्र ग्रह की बात करें तो वे वर्तमान में अपनी मित्र राशि मेष में विराजमान है और 19 मई को वे अपनी सम राशि वृषभ में प्रवेश करेंगे। शनि ग्रह इस पूरे माह अपनी खुद की राशि कुंभ में स्वग्रही होकर विराजमान रहेंगे और राहु और केतु अपनी सम राशियां मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये है इस माह की ग्रह गोचर की स्थिति। अब इन ग्रहों की स्थितियों का क्या प्रभाव आपको अपने इस माह पर, अपनी इस राशि पर देखने को मिलेगा, उसके बारे में जान लेते हैं। शुरू करते हैं मेष राशि वालों का मई माह का मासिक राशिफल। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल देती हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित रहता है और ये इसे आप अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं, यानी ये दोनों हिसाब से समान रूप से प्रभावशाली है। सबसे पहले आपके राशि स्वामी मंगल की बात करते हैं, जो कि इस पूरे माह अपनी अतिमित्र राशि मीन में विराजमान रहने वाले हैं। देखिए, राशि स्वामी भी हैं और अष्टमेश भी हैं। राशि स्वामी की बात करूं तो अपने से बारहवें बैठे, मंगल का अपने से बारहवां बैठना इतना अच्छा नहीं है, थोड़ा सा अग्रेशन और गुस्से को बढ़ा सकता है। आपको इस समय अपने स्वभाव में परिवर्तन देखने को मिलेगा, परंतु आपको शांत रहकर अपने कार्यों को करना है, क्योंकि अग्रेशन और गुस्सा आपके स्वास्थ्य के लिए, आपकी पर्सनैलिटी के लिए सही नहीं है। वो आपको इम्पल्सिव बनाएगा और इम्पल्सिव बन के अगर आप कोई भी डिसीजन लेंगे तो वो डिसीजन भी आपके गलत निकलेंगे, क्योंकि हम कभी भी क्रोध और आवेश में सही डिसीजन पर नहीं पहुंच पाते हैं। इसीलिए यहाँ पर आपको शांत रहने की बहुत आवश्यकता है। आप अपनी बातों को लोगों पर थोपने की जो प्रवृत्ति आप में बढ़ जाएगी उस प्रवृत्ति को कम कीजिएगा। थोड़ा डोमिनेटिंग नेचर आपकी कम होनी चाहिए, वरना आपके साथ रहने वाले लोग, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ से जुड़े हैं चाहे आपकी प्रोफेशनल लाइफ से, दोनों ही तरीके से वो परेशान होंगे और उसमें आपके रिश्ते, रिलेशंस खराब होंगे। इसीलिए आपको संभल कर रहने की आवश्यकता है। ददियाल वालों के साथ संबंध उतार चढ़ाव भरे रह सकते हैं, सावधानी के साथ आगे बढ़ें। अब मंगल चूंकि आपके अष्टमेश हैं, अपने से पंचम जाकर बैठे हैं, यहाँ पर मंगल का अपने से पंचम जाकर बैठना आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। यात्राएं जो भी करेंगे वो यात्राएं आपके लिए सक्सेसफुल रहेगी। जो भी उद्देश्य रहेंगे वो उद्देश्य सार्थक साबित होंगे। इस समय अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। आप अपनी युक्ति और बुद्धि से अपने कार्यों को बना लेंगे। आपकी पावर सही दिशा में लगेगी और आप अपनी पावर का सही दिशा में इस्तेमाल कर उसका भरपूर फायदा उठाएंगे। इस समय आप किसी पर भी डिपेंड नहीं रहेंगे और सेल्फ डिपेंड होकर अपने कार्यों को करेंगे ताकि आपके कार्य द्रुत गति से संपन्न होते चले जाए। तो मंगल के रिजल्ट लग्नेश और अष्टमेश दोनों के हिसाब से अलग-अलग देखने को इस माह हमें मिल रहे हैं। बस थोड़ी सी सावधानियां जो मैंने बताई है उसके साथ आपको आगे बढ़ना होगा। अब आते हैं आपके द्वितीय स्थान पर, आपके धन भाव पर। आपके धन भाव के स्वामी हैं शुक्र, जो कि अपने से बारहवें जाकर बैठ रहे हैं और 19 मई तक शुक्र आपकी राशि में ही विराजमान रहने वाले हैं, मेष राशि में। और 19 मई को वे अपने ही घर में स्वगृही होकर विराजमान हो जाएंगे। शुक्र का अपने ही घर में स्वगृही होकर बैठना शानदार परिस्थितियां आपके लिए लेकर आने वाला है। धनेश पहले तो अपने से बारहवें बैठेंगे तो थोड़ा सा इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा कि आपके काम थोड़ी सुस्ती से हो रहे हैं, आपका वाणी पर नियंत्रण नहीं है, आलस्य आप पर छाया हुआ है, रिश्तों को ढंग से नहीं निभा पा रहे हैं, हर जगह आपको डांट सुनने को मिल रही है, चाहे वो प्रोफेशनल लाइफ हो चाहे पर्सनल लाइफ हो, क्योंकि आपकी लापरवाही उसमें है। पर अगर आप अपनी लापरवाही को साइड कर दें, अपने आप को कर्मठ बना दें, समझदारी से डिसीजन लें, तो आपको रिजल्ट शुक्र के शानदार मिलेंगे। वैसे भी देखिए धन स्थान में गुरु बैठे हैं, गुरु जहाँ बैठते हैं उस घर की स्थान हानि करते हैं, इसीलिए आपको और अधिक संभल कर चलने की आवश्यकता रहेगी। देखिए शुक्र जो कि 19 मई को आपके ही घर में स्वगृही हो जाएंगे, वृषभ राशि के स्वामी है, अपने ही घर में स्वगृही होकर बैठ रहे हैं, तो शुक्र के रिजल्ट बहुत ही अच्छे और शानदार मई माह में देखने को मिलेंगे 19 मई के बाद। 19 मई के बाद का समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है। धनागमन के नए नए योग बनेंगे। पैतृक संपत्ति संबंधी विवादों का निपटारा आपके पक्ष में होगा। आपके लिए सॉफ्ट कॉर्नर आपकी फैमिली का, आपके रिश्तेदारों का रहेगा। आपके घर के बड़े भी आपको मार्गदर्शन प्रदान करेंगे। वर्क प्लेस पर भी अधिकारी आपके कार्यों से प्रसन्नचित नजर आएंगे और आपकी एबिलिटी सभी के सामने आएगी। सभी लोग आपसे एक तरह से आकर्षित रहेंगे और आपको फॉलो करने का प्रयास करेंगे। ये तो हुई वर्क प्लेस की बात। अब सप्तम भाव पर आते हैं, क्योंकि सप्तमेश भी शुक्र है और 19 मई तक शुक्र अपने से सप्तम बैठकर अपने ही घर को देखेंगे। यहाँ पर शुक्र का अपने ही घर को 19 मई तक देखना बहुत ही अच्छे विवाह के योग बना सकता है। यानी जो भी विवाह योग्य हो चुके हैं वो अपने प्रयास तेज कर दें। 19 मई से पहले पहले आपको अपना मन चाह लाइफ पार्टनर मिल जाएगा। तो ये आपके लिए यानी जो विवाह योग्य युवक युवतियां हैं उनके लिए बहुत ही गुड न्यूज़ है। पर 19 मई के बाद का समय आपके लिए इतना अच्छा नहीं है, इसीलिए प्रयासों को तेज करना होगा ताकि आप 19 मई से पहले ही अपने लिए एक अच्छा लाइफ पार्टनर चूज कर सकें। शुक्र हालांकि अपने ही घर में बैठेंगे, सप्तमेश भी शुक्र है, द्वितीय भाव में धन स्थान में स्वग्रही होकर बैठेंगे तो नुकसानदायक परिस्थितियां नहीं है। पर चूंकि सप्तम दृष्टि से अपने ही घर को देख रहे हैं और विवाह कारक ग्रह भी शुक्र है, इसीलिए 19 मई से पहले ज्यादा चांसेस बनेंगे। हालांकि जो व्यापारिक वर्ग है उनके लिए तो ये पूरा महीना बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि शुक्र के रिजल्ट बहुत ही अच्छे मिलेंगे। तो शुक्र से संबंधित आप जो भी काम करते हैं, चाहे वो परफ्यूम का हो, फ्लावर का हो, ट्रैवलिंग बिजनेस हो, कला कला के क्षेत्र में कलाकार हो, चाहे रंगमंच कलाकार हो, चाहे फिल्म उद्योग से जुड़े हुए हो, चाहे आप किसी भी तरह की कला, आर्ट और क्राफ्ट अपने अंदर रखते हैं, चाहे आप डांसर हो, म्यूजिशियन हो, या फिर आप रेस्टोरेंट का, फूड का, होटल व्यवसाय का काम करते हैं, जो भी चकाचौंध से संबंधित चीजें होती है, व्यवसाय होते हैं, वो सब शुक्र के अधिकार क्षेत्र में आते हैं। तो ऐसे कार्यों में शुक्र आपको बहुत शानदार लाभ और अच्छी परिस्थितियां इस माह यानी मई माह में जरूर दिलाएंगे। यानी व्यापारिक वर्ग की तो हो गई है बल्ले बल्ले। इस माह आपको बहुत अच्छे रिजल्ट शुक्र के पूरे माह देखने को मिलेंगे, क्योंकि पहले तो अपने से सप्तम और उसके बाद अपने से अष्टम पर अपने ही घर में, तो बहुत अच्छी परिस्थितियां दोनों ही मामलों में आपको देखने को मिलेगी। आपकी प्रिय वस्तुएं आपको पुनः प्राप्त हो जाएगी, आपके काम जो मिसमैनेज हो रहे थे वो मैनेज होने लग जाएंगे। तो इस तरह की घटनाएं आपके साथ होगी जिससे आपको अच्छा और हैप्पी फील हो। अब आते हैं आपके पराक्रम भाव पर। आपके पराक्रमेश हैं बुध, और बुध जाकर बैठ रहे हैं अपने से दशम।
बुध खर्च भाव में भी बैठ रहे हैं, राहु के साथ बैठ रहे हैं और ये जो राहु के साथ बुध बैठ रहे हैं 10 मई तक बैठेंगे। उसके बाद आपकी राशि में ही बुध आ रहे हैं और बुध आपकी राशि में फिर 31 मई तक रहने वाले हैं। बुध का ये जो राशि परिवर्तन रहेगा 9 मई के बाद, वो आपके लिए बहुत कल्याणकारी रहेगा, क्योंकि पराक्रमेश पहले से अपने से दशम बैठेंगे पर खर्च में राहु के साथ थोड़े से दबे हुए दिखाई देंगे, ऐसे रिजल्ट नहीं मिलेंगे जैसा आप चाहते हैं, जैसा रियल में आप डिजर्व करते हैं। पर 9 मई के बाद बुध के रिजल्ट बहुत अच्छे मिलना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि बुध आ जाएंगे आपकी राशि में, यानी पराक्रमेश अपने से ग्यारहवें बैठेंगे, तो लाभ की स्थितियां अच्छी, बुध के रिजल्ट अच्छे, आपकी बुद्धि को और अधिक प्रखर करेंगे, डिसीजन मेकिंग को इम्प्रूव करेंगे। इस समय आपके काम फटाफट से होंगे, रिकॉग्नाइज चीजों को कर पाएंगे, सही टाइम पर सही चीजें होंगी, जिससे आपको बहुत अच्छा लाभ उस कार्यों का देखने को मिलेगा। राजनीति से जुड़े हुए लोगों को भी बहुत अच्छा लाभ मिलेगा वाणी से, यानी आप अपनी वाणी को इतना प्रभावशाली कर लेंगे क्योंकि जनता के प्रिय बन जाएंगे, जनता पर इसका बहुत अच्छा इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो बुध के रिजल्ट पराक्रम भाव के हिसाब से बहुत ही अच्छे रहेंगे। अब रोग भाव की बात करते हैं। देखिए, बुध रोग भाव के स्वामी हैं, अपने से सप्तम बैठ रहे हैं और 9 मई तक बैठेंगे। अपने से सप्तम बैठकर अपने ही घर को देख रहे हैं, तो ये समय तो आपके लिए ठीक रहेगा, बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं उत्पन्न नहीं करेगा। पर जब बुध आपकी राशि में आ जाएंगे, यानी मेष राशि में जब बुध प्रवेश करेंगे, तो रोग भाव का स्वामी अपने से अष्टम बैठेगा, तब थोड़ा सा आपको बीपी की प्रॉब्लम अगर है या शुगर की प्रॉब्लम है या फिर कोई फ्लक्चुएशन आपके बॉडी में होता है नर्व सिस्टम का, तो डेफिनेटली थोड़ा सा केयरफुल रहें। बाल झड़ना, याददाश्त कमजोर हो जाना, तो उन चीज़ों के मामले में थोड़ा सा आपको संभल कर रहना है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। बुध के रिजल्ट उस तरीके से भी आपको बहुत अच्छे मिलेंगे, विरोधी परास्त होंगे और आपके कार्य सजगता से हो जाएंगे। अब आते हैं आपके सुख स्थान पर। आपके सुखेश हैं चंद्रमा, और चंद्रमा फ्लक्चुएट होते रहते हैं, तो इस माह आपके सुखों में छोटा मोटा फ्लक्चुएशन आपको जरूर देखने को मिलेगा। बहुत बड़े फ्लक्चुएशन की स्थिति मुझे नहीं लग रही है, परंतु छोटे छोटे फ्लक्चुएशन हो सकते हैं। थोड़ा सा संभल कर आपको रहना ही है, सोच समझ कर डिसीजन लेना है, कंफ्यूज नहीं होना है। माँ के साथ संबंध अच्छे रखने हैं, हालांकि उनका सपोर्ट आपको पूरे माह देखने को मिलेगा। किसान वर्ग, दूध डेयरी से संबंधित जो लोग काम करते हैं उनके लिए भी ये माह बहुत ही अच्छा रहेगा। अब आते हैं आपके पंचम भाव पर। देखिए, आपके पंचमे से सूर्य, और सूर्य की अगर मैं बात करूं तो सूर्य आपकी राशि में उच्च के होकर विराजमान है और 14 मई तक उच्च के होकर रहने वाले हैं। उसके बाद में सम राशि वृषभ में चले जाएंगे, यानी आपके द्वितीय भाव में सूर्य के सॉरी गुरु के साथ युति करेंगे।
और ये जो सूर्य गुरु की युति है ये अभी भी चल रही थी और अब आगे भी चलने वाली है। अप्रैल माह में भी थी, मई में भी है और ये युति बहुत ही अच्छी और कल्याणकारी रहने वाली है। यानी अगर आप गवर्नमेंट जॉब का, शिक्षण व्यवसाय का, गवर्नमेंट में शिक्षा शिक्षक या शिक्षण व्यवसाय से जुड़ना चाहते हैं, उसके कोई आपने एग्जाम दे रखा है, उसका कोई रिजल्ट आना है या एग्जाम होना है, डेफिनेटली ये टाइम पीरियड इन सब चीज़ों में बहुत ही इंप्रूवमेंट वाला रहेगा। आपको सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होगी, संतान की तरफ से शुभ समाचार मिलेंगे, बच्चे बहुत अच्छे से सेट होते हुए दिखाई देंगे, पढ़ाई में बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे जिससे आप उनके प्रति गौरवान्वित महसूस करेंगे। यानी पेरेंट्स के लिए ये समय बहुत ही अच्छा और खुशियों से भरा रहेगा। बच्चों के लिए ये समय करियर में आगे बढ़ने का रहेगा। आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस अप रहेगा और इस समय आपकी डिसीजन मेकिंग भी इंप्रूव होगी और पूजा पाठ और धर्म कर्म के कार्यों में आपकी रुचि और अधिक बढ़ने वाली है। तो गुरु और सूर्य की जो युति होगी ये हर तरीके से आपके लिए बेहतर रहेगी, पहले भी और बाद में भी। अब आते हैं आपके सीधा भाग्य स्थान पर। आपके भाग्येश हैं गुरु और गुरु आपके खर्च भाव के भी स्वामी हैं। यहाँ पर मैं देखूं तो भाग्येश अपने से षष्ठम जा रहे हैं। एक मई को गुरु राशि परिवर्तन करने वाले हैं। अब तक गुरु आपकी राशि में बैठे थे, यानी मेष राशि में बैठे थे, जो कि उनकी अतिमित्र राशि थी। अब सम राशि में बैठे हैं और गुरु है अपने से षष्ठम, भाग्येश है अपने से षष्ठम, इसीलिए आपको अब कर्म प्रधान बन जाना चाहिए। अब तक गुरु का बहुत लाभ उठा लिया आपने, अपने से पंचम बैठे थे, भाग्य साथ दे रहा था और लक फैक्टर काम कर रहा था, पर अब आप कर्मठ हो जाइए, भाग्य के भरोसे ना बैठे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। जितना कर्म प्रधान बनेंगे उतना आपके लिए बेहतर रहेगा। नौकरी की अपॉर्चुनिटी के लिए भी मशक्कत करनी पड़ेगी। युवक युवतियों को कोई काम शुरू करना है तो उसके लिए कर्म करना पड़ेगा और गुरु कर्म को प्रेरित करते हैं, कर्म करने के लिए प्रेरित करते हैं। गुरु सपोर्ट तभी करेंगे जब आप कर्म करेंगे, क्योंकि गुरु हमेशा सच का साथ देते हैं। इसीलिए आपको भी अब कर्मठ बनने की आवश्यकता है। हालांकि आध्यात्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। इस समय धार्मिक यात्राएं आपकी अधिक रहेगी और धर्म कर्म के कार्यों में भी आप बहुत अधिक रुचि लाते हुए दिखाई देंगे, जिससे आपकी मैच्योरिटी आपके अंदर जो है वो बढ़ती हुई दिखाई देगी। अब गुरु चूंकि आपके खर्च भाव के स्वामी हैं, अब तक खर्च भाव का स्वामी अपने से एक घर आगे बैठा था, अब खर्च भाव का स्वामी अपने से तृतीय बैठा है। अपने से तृतीय खर्च भाव का स्वामी ठीक है, गुरु समराशि में भी बैठे हैं, इसीलिए विदेशों से आपको जैसे अब तक फायदा होता आ रहा है वैसे ही होगा। उसमें बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन मुझे नहीं दिख रहा है। बजट देखकर चलेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि बजट देखकर चलने में ही फायदा रहेगा। कर्ज की स्थितियों से तभी आपको मुक्ति मिल सकती है। बाकी गुरु के रिजल्ट खर्च भाव के हिसाब से भी आपके लिए बेहतरीन रहेंगे, अधिकारी आपके पक्ष में ही रहेंगे। अब आते हैं आपके कर्म भाव और लाभ भाव पर। देखिए, लाभ भाव में शनि बैठे हैं, कर्मेश भी है, लाभ भाव में जाकर बैठे हैं, बहुत शानदार स्थितियां कर्म और लाभ की आपको मिल रही है, मिल भी रही है और आगे भी मिलेगी, क्योंकि शनि के रिजल्ट बहुत ही अच्छे मिलने वाले हैं। अब तक शनि मंगल के साथ में क्रांतिकारी योग बना रहे थे और भी अच्छे रिजल्ट दे रहे थे, पर शनि चूंकि अपनी ही राशि में है, इसीलिए मेहनत का यथेष्ट फल आप जरूर प्राप्त करेंगे। अधिकारी आपकी मेहनत को सराहेंगे, आपकी मेहनत का क्रेडिट कोई नहीं लेकर जा सकता। लाभ की स्थितियां अच्छी रहेगी, रिस्की कामों में इन्वेस्टमेंट करने से बचे, क्योंकि शनि मेहनत में बिलीव करते हैं और मेहनत से ही आपको अच्छा लाभ दे सकते हैं, इसीलिए आपको थोड़ा मेहनती बनना पड़ेगा। यहाँ पर आप अपनी मेहनत से अपना लेवल और सर्कल भी बनाते हुए दिखाई देंगे। इस समय आपका जान पहचान का दायरा, सामाजिक दायरा आपका बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो शनि के रिजल्ट कर्मेश और लाभेश दोनों के हिसाब से आपको बेहतरीन मिलेंगे। तो ये तो हुआ मेष राशि वालों का मई माह का मासिक राशिफल। अब थोड़े से उपाय जान लेते हैं कि मई माह में आपको उपाय क्या करने चाहिए। सूर्य देव को जल का अर्घ रोजाना देना शुरू करें, यह आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। मंगल के बीज मंत्र का जाप करें, क्योंकि आपके राशि स्वामी है मंगल, इसीलिए आपको मंगल के बीज मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। बजरंग बाण का पाठ आप जरूर करें। बाएं हाथ में चांदी का छल्ला आपको धारण कर लेना चाहिए और मेष राशि के जातकों को रात को सोते वक्त सिराने पर एक गिलास में पानी भरकर सोना चाहिए और सुबह उठकर उस पानी को किसी गमले में डाल दें। इससे कोई भी नेगेटिविटी होगी वो खत्म हो जाएगी और एक सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होगा। तो ये कुछ उपाय हैं जो कि आपको कॉमनली इस माह करना है। पर यदि आप अपनी जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से संबंधित प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर, जिज्ञासाओं को शांत कर, ग्रहों की स्थितियों को जानकर, कुछ उपाय अपने जीवन में अपनाकर अपने भविष्य को और अधिक उन्नतिदायक बनाना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरु माँ Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।